रिश्वत लेकर सवाल पूछने के लिए लोगसभा से निकाली गई टीमसी नेता महुआ मोहित्रा ने आखिरकार स्विकार कर लिया कि वो एक प्रष्टाचारी नेता हैं महुआ का ये कुबोल नामत तबाया जब अशोख चवहान ने कॉंग्रेस से इस्तीफा दे दिया और वे बीजेपी में शामिल हो गए अशोख चवहान के वीजेपी में शामिल होने पर महुआ ने कहा कि भाजुपा जिस तरह से नेताओं को जोईन करा रही है जिन्हें कभी भ्रष्ट कहती थी उस तरह से एक दिन वो चाहेगी कि मैं भी उनकी पार्टी का हिस्सा बन जाओं ये इनका गिरता हुआ स्तर है महुआ मोहितरा को बीते साल कैश के बदले संसद में सवाल पूछे जाने के आरोपों पर संसदी गवानी पड़ी थी उन पर आरोप था कि उ मुझे लगता है कि जब राम डला की कृपा से 2024 के चुनाओं में 400 सीटें आ रही हैं तो फिर भाजपा हर नेता को अपने ही पाले में लाने के लिए इतनी बेचैन क्यों है उन्हें भी वहला रही है जिनको किसी दौर में उसने करप्ट घोशित किया था ऐसा ही चलता रहा तो वह जल्द ही मुझे भी अपनी पार्टी में लिना चाहेंगे महुआ मोहितरा को भले ही अपनी सदसेता गवानी पड़ी लेकिन टीमसी की मुखिया ममता बनर जी का उन पर भरोसा कम नहीं हुआ उन्होंने महुआ की तरफदारी करते हुए कहा कि महुआ को निलंबित कर सला के 34 सीम पच छोड़ना पड़ा था भाजपा लीडर्शिप का मानना है कि चौहान की एंट्री से उसे मराठ वाड़ा में अपनी पकड मजबूत करने में मदद मिलेगी अर्विंद केजरिवाल की सरकार में बिना रिश्वत दिये कोई काम नहीं होता और बिना रिश्वत लिए कोई काम करता नहीं मामला शराब के ठेके खुलवाने का हो या फिर स्कूल में प्रिंसिपल की नियुक्ती का दिल्ली हाई कोर्ट में दिल्ली के सरकारी स्कूल में 35 नए प्रिंसिपल की नियुक्ती को चुनौती दी गई है दिल्ली में इन सभी प्रिंसिपल्स की न्यूक्ती की जाच कराय जाने को लेकर एक याचिका दायर की गई थी अब अदालत ने इस मामले में दिल्ली की अर्विंद के जुरिवाल सरकार से नोटिस भेज कर जवाब मांगा है याचिका में कहा गया कि अदालत सम्मंधित आथारिटी को ये निर्देश की इन स्कूल प्रिंसिपल्स की न्यूक्ती की वो जाच करें आरूप है कि इन सभी ने फर्जी दस्तावेश दिये थे अदालत में कारीकारी मुख्य नयाधीश मनमोहन और जस्तिस मनमीद पीम अरोडा की बेंच ने दिल्ली सरकार के अलावा यूपीएसी और प्रिंसिपल्स से भी इस याचिका पर जबाब मांगा है अदालत में इस मामले की सुनवाई 8 जुलाई को होगी इस याचिका में आरोब लगाया गया कि इन सभी 35 अभी अर्थियों ने किसी तरह मैनेज किया और खुद को गलत तरीके से प्रिजन्ट किया और इनकी न्यूकती गहर कानूनी तरीके से हुई थी याचिका में कहा गया कि दिल्ली सरकार का शिक्षा विभाग इन सभी द्वारा दिये गए दस्तावेस की स्कूरूटरिनी करने में पूरी तरह से नाकाम रहा इसकी वज़े से इनकी गलत तरीके से न्यूकती हुई सुनवाई के दोरान याचिका करता नवेंदू चैरिटेवल ट्रस्ट के वकील ने दावा किया कि उनके पास कुछ अन्य प्रिंसिपल्स को लेकर भी सबूत है अदालत ने इससे पहले याचिका करता से कहा था कि जिनके खिलाफ आरूप लगाए गए हैं उन्हें भी इस केस में पार्टी बनाया जाए याचिका करता ने आरूप लगाया कि इन सब ही 35 प्रिंसिपल्स ने फरजी सर्टिफिकेट दिये याचिका में कहा गया कि इनके परिवार का सालाना आए आठ लाग से भी उपर है कुछ अन्य ने OBC कोटे का फाइदा गलत तरीके से उठाया और फरजी एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट दिखाए याचिका करता ने कहा कि उन्हें तो सिर्फ कुछ ही फरजी न्यूक्तियों का पता चला है कई और भी अवैद न्यूक्तियां हो सकती है याचिका में कहा गया कि व्यापक पैमाने पर घलत चैन की वजए से उप्यूक्त कैंडिडेट की न्यूक्ति नहीं हो सकी ये सम्विधान की धारा सोलह का उलंगन है ये कैंडिडेट प्रोबेशन पीरियज पर है और एक लाख पचाहतर हजार से जादा वेतन भी ले रहे हैं अगर ये भी स्थाई हो गए तो इनकी जाच भी जटिल हो जाएगी और इस स्कैम की वज़े से बास्तविक तोर पर उप् अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई वियो रिपोर्ट निउस अफ इंडिया संसद का सत्र खत्म हो जाने के बाद MSP दो पैंशन दो विश्व व्यापार संगठन से बाहर निकल जाओ जैसी विचित्र मांगों के साथ दिल्ली की तरफ बढ़ रहे किसान हिंसक हो चुके हैं पुलिस के साथ कई जगहों पर उन्होंने जड़ब हिंसक की और लेकिन पिछले किसान अंदोलन से सबक लेते हुए सरकार इस पर बेहत सखत है BJP के सांसद सुधान शुत्रिवेदी ने इस वजह से कहा कि अभी तो सरकार चाहे तो भी उनकी मांग नहीं मान सकती सुधान शुने कहा कि सरकार किसानों के मुद्दे पर समवेदन शीलता के साथ सतरकता के साथ काम कर रही है उनकी ज्यादातर मांगों को मान लिया गया है और आगे भी सरकार पूरी समवेदन शीलता के साथ काम करेगी लेकिन आज लोगों को समझना चाहिए तकनीकी तोर पर इस समय जब लोगसभा का सत्र खत्म हो चुका है तब कानून की मांग विचित रहे अब तो कानून की अधिसूचना जारी होने वाली है ऐसे में सरकार अब कोई कानून बनाना भी चाहे तो भी नहीं बना सकती इसलिए जो लोग इसकी मांग कर रहे हैं उन्हें इस बिंदू पर विचार करना चाहिए कि जो उनकी मांग है वो आज कानूनी दृष्टी से संभव भी नहीं है सरकार अब संसद कैसे बुला सकती है हमारे दो दो मंतरियों ने बात की और आगे भी प्रतिबदता है किसानों के हर समस्या का समाधान निकाला जाएगा किसानों और पुलिस के बीच शंबू और खनोरी बॉर्डर पर हिंसा हुई पुलिस करमी घायल हुए फिरहाल ये सिलसला थमता नहीं देख रहा पिछली बार किसान आंदूलन के नाम पर हत्या रेप हिंसा न जाने क्या क्या हुआ आंदोलन के नाम पर अराजकता का नंगा नाच हुआ लाल किले से तिरंगा उतारा गया खालिस्तानी जंडा फैराया गया 2021 में सिंगू बारडर पर लकबीर सिंग नाम के शक्स की बेरहमी से हत्या की गई आईस आईस भी शर्मा जाए 2021 में टिकरी बारडर पर पश्शिम बंगाल से आई 25 वर्ष युवती के साथ कथित तोर पर रेफ हुआ बाद में पीडिता की मौत हो गई पीडिता के पिता इंसाफ की गुहार लगाते रहे आंदोलन के दौरान दिल्ली की सड़कों पर अराजकता का माहौल रहा और इसका अंदाजा 26 जनवरी 2021 को लाल किला पर कथित आंदोलन कारियों की दंगाई हरकत से समझा जा सकता है प्रैक्टर मार्च के नाम पर देश की राज़ानी को गनतंतर दिवस पर पंगू बनाने की कोशिश हुई आंदोलन के नाम पर आग जनी तोड़ फोड और हिंसा की गई सेकड़ो पुलिस करमचारी जखमी हुए एक पूरे शहर को आंदोलन के नाम पर महीनों तक एक तरह से बंधक बना कर रखा गया देश की राज़ानी की सीमाओं को गेर कर मनमानी की गई आखिरकार नवंबर 2021 में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने उन तीन करशी कानूनों को वापस लेने का एलान कर दिया जिसके खिलाफ किसान आंदोलन कर रहे थे ये एक सरकार का भीड़ तंतर के सामने सरेंडर था प्रधान मंतरी ने तपस्या में कुछ कमी रह जाने की बात कही कानून वापस लेने का एलान करते वक्त भी पीम ने उन कानूनों को किसानों का हित्यशी बताया ये लाचारी जाहिर की कि वे इस मुद्दे पर किसानों को समझा नहीं पाए तीन-चार महीने बाद यूपी और पंजाब विधान सभाचुनाओं में बीजेपी आंदोलन से किसान नुकसान कि आशंका थी नतीज़तन साल भरता कड़े रहने के बाद लागू करना टालने के बाद सरकार ने तीनों कानून वापस लिये ये बात अलग है कि इस कदम से बीजेपी को ना पंजाब में कोई फायदा हुआ ना पश्ची में यूपी में हाँ भीड़े तंतर के आगे एक कथित ताकतवर सरकार के सरिंडर से वैसे तत्तों का होसला जरूर बढ़ गया कि आंदोलन के नाम सडकों पर आराजगता या शेहरों को बंधग बना कर सरकारों को जुकाए जा सकता है इस बार भी लोग सवर चुनाव के पहले वही कोशिश हो रही है लेकिन तब और अब में काफी फर्क है सरकार सिर्फ सतरक नहीं है बलकि सखत भी है दोहजार उनीस में राहूल गांधी को अमेठी में मिली करारी हार से सूनिया गांधी इतनी घबरा गई कि उन्होंने राय बरेली से चुनाव लड़ने की जगे राज्यसभा का रास्ता चुन लिया कहा गया कि उनकी सिहत ठीक नहीं रहती इसलिए चुनाव लड़ पाना मुश्किल होगा खराब सिहत की वजए से तो वे राज्यसभा में भी ठीक काम नहीं कर पाएंगी लेकिन रहने के लिए सरकारी बंगला चाहिए तो किसी न किसी सदन का सदस्यप बने रहना जरूरी था सुनिया गांधी की राय बरेली चोडने के साथ यूपी से एक तरह से गांधी परिवार का बुरीया बिस्तरा बंद गया अलकि चर्चा यह है कि राइबरेली से प्रेंका वाडरा चुनाव लड़ेंगी लेकिन उसमें बड़ी दिक्कत यह है कि चुनाव लड़ने के लिए उन्हें अपने पती रॉबर्ट वाडरा की संपत्ती घोशित करनी होगी और बीजेपी उसी का इंतजार कर रही है क्योंकि अगामी राज्य सबाचुनाव के लिए राजिस्तान से नामांकन पतर दाखिल किया और इस पर केंद्र की वीजेपी ने तीखा तंसकसा पार्टी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि कभी गांधी परिवार का गढढ रहे उत्तर प्रदेश से अब तक इस परिवार न सीट से हार का सामना करना पड़ा था उन्हें इस हार का अंधेशा पहले से ही था इसलिए राहुल गांधी ने केरल के वाई नाट सीट से भी चुनाव लड़ा था जहां से वे जीत कर संसत्भवन पहुंचे राहुल को बीजेपी की समृती आरानीय ने हराय था राए बरली में निधन के बाद गांधी परिवार के करीब सतीष शर्मा ने यहाँ से चुनाव जीता था। 2004-2009-2014 का लोग सबस्ब्थ चुनाव राहुल ने यहाँ से जीता था। 1999 में कॉंग्रेस अध्यक्ष का पत संभालने के बाद सोनिया गांधी पहली बार अमेठी से सांसत चुनी गई थी। ऐसी चर्चा है कि राय बरेली से इस बार प्रेंका गांधी बारडरा चुनाब लड़ेंगी। सोनिया गांधी स्पास से कारणों से चुनाब नहीं लड़ना चाह रही थी। इसलिए उन्हें राज्य सभा से संसत भीजा जा रहा है। उच्च सदन में ये 77 वर्षी सुनिया गांधी का पहला कारियकाल होगा। विर रिपोर्ट निउस इफ इंडिया। पर पोस्ट कर इस बात की जानकारी दी। विभाकर शास्त्री ने कॉंगर्स अध्यक्ष मालिका आरजुन खडगे को टैग करते हुए लिखा कि मैं भारतिय राष्ट्रे कॉंगर्स की प्राथमिक सदस्यता से अपना इस्तिफा देता हूँ। कॉंगर्स पार्टी को छोड़ने के ऐलान के कुछ देर बाद ही उन्होंने बीजेपी का दामन थाम लिया। इस दौरान यूपी के मुख्य मंत्री ब्रजेश पाठक मौजूद थे। विभाकर शास्त्री ने बीजेपी पार्टी जोइन करने के बाद कहा कि मुझे लगता है कि पीएम नरेंद्र मोदी के नर्तितों में मैं लाल बहादुर शास्त्री के जय जवान जय किसान के दुष्टिकोंड को और मजबूत करके देश की सेवा कर पाऊंगा। बीजेपी में शामिल होने के बाद विभाकर शास्त्री ने आगे कहा कि मेरे लिए बीजेपी के दर्वाजे खोलने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी, आमिच्शा, सीएम योगी आद्वित्यनात और ब्रजेश पाठक के प्रती आभार व्यक्त करता हूँ। मुझे लगता है कि मुझे मेरे दादा लाल भादुर शास्त्री के दिश्ट्रिकोंड को आगे बढ़ानी का अउसर मिलेगा। मैं पाटी नर्तितु के नर्देशों के अनुसार काम करूँगा। उन्होंने कहा कि इंदी गडवंधन की कोई विचारधारा नहीं है। इसका उदेश् केवल P.A.M.M.O.D. को हटाना है। उन्होंने राहूल गांधी से सवाल करते हुए कहा कि राहूल गांधी को बढ़ाना चाहिए कि कॉंग्रेस की विचारधारा आखिर है क्या ब्यूरो रिपोर्ट निउस अफ इंडिया शराब घुटाले मामले में फसी अर्विंद केजडिवाल की मुश्किले बढ़ती जा रही है पांचवे समन के बाद केजडिवाल या सोच कर बैठे थे कि इडी तो उनकी शिकायत लेकर कोट चली गई है इसलिए अब वो समन नहीं भेजेगी लेकिन इडी ने केजडिवाल को चौकाती हुए उन्हें छटा समन भेज कर 19 फरवरी को हाजिर होने को कहा है इडी के कोट का दर्वाजा खटखराने के बाद आमादमी पाटी और खास्तोर सी अतिशी मलरेना ने इडी के खिलाफ आरोप भी लगाए दो फरवरी को सीम अरविंद केजडिवाल इडी के पांचवे समन के बाद पूछ ताच में शामिल नहीं हुए थे जिसके बाद इडी ने समन का पालन न करने को लिकर उनके खिलाफ एक नया मामला दर्ज कराया था आमादमी पाटी के साईयोजक अरविंद केजडिवाल ने इससे पहले इडी के समन को अवैद और राजनीती से प्रुरित बताया था उन्होंने आरोप लगाया था कि इडी उदेश्य उन्हें चुनाओ प्रचार करने से रोकना था इडी की शिकायत पर कोट ने अरविंद केजडिवाल को समन जारी कर दिया है और उन्हें आदालत ने 17 फरवरी को कोट में हाजर होने को कहा है लेकिन अदालत में केजडिवाल के हाजर होने से पहले इडी ने समन जारी कर आम आदमी पाटी में खलबली मचा दी है शराब गोटाले से जुने मनी लॉंडरिंग के मामले में परवर्तन निरिशाले के भेजे गए पांच समन का केजडिवाल ने अब तक कोई जवाब नहीं दिया इडी ने पूछताच के लिए अरविंद केजडिवाल को पांच बार समन भेज कर बुलाया भी था लेकिन वह हाजर रही हुए जिसके बार जाच एजनसी ने अदालत का दरवाजा खटखटाया था इस मामले पर दिल्ली की राउज अविन्यू कोट में सुनवाई हुई और कोट ने अरविंद केजडिवाल को पेश होने के लिए नोटिस जारी किया है राउज अविन्यू कोट की ओर सी अरविंद केजडिवाल को जारी नोटिस पर आमादमी पार्टी का बयान सामने आया कि कोट के ओर्डर का अध्यन कर रहे हैं कोट के मताबिक कदम उठाएंगे कोट को बताएंगे कैसे एडी के सभी समन गैर कानूनी थे एडी ने केजडिवाल को पहला समन दो नवंबर 2023, दूसरा समन 21 दिसंबर 2023, तीसरा समन 3 जनवरी 2024, चौथा समन 18 जनवरी 2024 और पांचवा समन 2 फरवरी 2024 को भेजा था इस समन को सीम केजडिवाल ने गैर कानूनी करार दिया था उन्होंने कहा था कि कानोनी रूप से सही समन की तामील करेंगे आरोप है कि दिल्ली सरकार की 2021 से 22 की आबकारी निती में शराब व्यापारियों को लाइसेंस देने के लिए कुछ कारोबारियों को फाइदा पहुचाया गया जिन्होंने कथित तोर पर इसके लिए रिश्वत दी थी हालकि आमान्मी पाटी इन आरोपों का बार-बार खंडन करती रही है ED के समन भेजने से पहले CBI भी 16 एप्रिल 2023 को केजरिवाल से पूछताच कर चुकी है उसदरान उनसे 56 सवाल पूछे गए थे ED के अधिकारी जब कोट पहुचे तो जजज ने पूछा कि आगे आपकी कोई सब्मिशन है इस पर ED के अधिकारीों ने बताया कि हम अपनी दलिले दे चुके हैं अगर कोई भी क्लारिफिकेशन होगी तो S.V. राउज कोट के जुडिंग कारी के मुताबिक अर्विंद केजरिवाल की तरफ से कोई वकील कोट में पेश्ट नहीं हुआ इसके बाद दिव्या मलोतरा ने अपना फैसला सुनाया दलिकी मंत्री अतिशी का कहना है कि बीजेपी और पीएम मोदी अर्विंद केजरिवाल को खतम करना चाहते हैं अब उन्होंने इस पश्ट कर दिया है कि बिना किसी मामले या ECIR के छापे मारे जा रहे हैं ये क्या या प्रमुख जाच एजनसी है आज ED का इस्तमाल केवल उनके राजनेतिक प्रतिवदंदियों को खतम करने के लिए किया जा रहा है और अर्विंद केजरिवाल इस सुची में नंबर एक पर हैं ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस अफ इंडिया और अर्विंद के लिए जाच एजनसी है